हेलो class11 स्टूडेंट्स, चलिए आज हम लोग एक Poem-Father to Son, जो कि एलिजाबेथ जेनिंग द्वारा लिखी गई है, ये कविता इसको पढ़ते हैं। ये कविता पिता और बेटे की दूरी दर्शाती है कि पिता और बेटे में कितनी दूरी हो गई है। चलिए, ये दूरी का क्या मतलब है, पोएम हम पढ़ेंगे तो थोड़ा बहुत समझ में आएगा। I do not understand this child, though we have lived together now in the same house for years, I know nothing of him. So try to build, build up a relationship from how, uh, he was when small, yet have I killed. ये फर्स्ट स्टैंजा जो है उसमें क्या पो-, पोइट क्या कह रहा है, मैं I do not understand this child, मैं इस बच्चे को तो समझ ही नहीं पाता हूँ। हालांकि though we have lived together now in same house for years, हालांकि इस घर में मैं कई वर्षों तक उसके साथ रहा हूँ, इसके बावजूद मैं उसको बिल्कुल नहीं जानता। पोएट कहती हैं कि वो अपने बेटे की, अ, बेटे को ही बहुत कम जानते हैं, जानती हैं और वह अपने बेटे के बचपन की यादों की मदद से अपने बेटे को समझने का प्रयास करती हैं, लेकिन सब बेकार है। चलिए अब सेकंड स्टैंजा देखते हैं। I the seed I spent or sown it were, the land is his and none of mine. We speak like strangers, there is no sign of understanding in the air. This child is built to my design, yet what he loves I cannot share. Second stanza में पोइट कहती हैं कि मेरा बेटा बेशक मेरी तरह दिखता है, लेकिन उन्हें नहीं पता कि उसे क्या पसंद है। उनको, अ, आपसी, उनमें आपसी समझ की और बातचीत की कमी है और इसलिए वो अजनबियों की तरह बातें करते हैं। उन्होंने अपने बेटे को पाला और बड़ा ज़रूर किया है, लेकिन उसे किस चीज़ से प्यार है कवि को नहीं मालूम। वो क्या पसंद करता है वो कभी, अ, अ, वो उनको नहीं मालूम, क्योंकि वो कभी एक दूसरे के साथ शेयर नहीं करते, ये सब चीज़ शेयर नहीं करते, अपनी म-, फीलिंग्स जो होती है उसको शेयर नहीं करते।
चलिए नेक्स्ट स्टैंजा देखते हैं। Since silence surrounds us, I would have him prodigal returning to his father's house, the home he knew, rather than see him make and move his, his world. I would forgive him too, shaping from sorrow a new love. उनके बीच सन्नाटा है, साइलेंस सराउंड्स अस, उनके बीच सन्नाटा रहता है क्योंकि वो आपस में बातचीत बहुत नहीं करते या बहुत कम बातचीत करते हैं। फिर भी कवि चाहता है कि उसका विलक्षण बेटा, जो प्रोडिगल है बेटा उसका, वो क्या करे, वापस आ जाए घर, वही घर जो उनका अपना घर है। और वह नहीं चाहता, पोएट नहीं चाहती हैं कि बेटा उसकी, बेटा अपनी दुनिया में रहे और इसके लिए वह उसे माफ़ करने के लिए भी तैयार है। इसी प्रकार वह अपने दर्द को प्यार से बदलना चाहती हैं। जो पोएट हैं वो चाह रही हैं कि जो तकलीफ़ है, दर्द है उनका, वो प्यार में बदल जाए। पोएट का मानना है कि दोनों पिता पुत्र को एक ही दुनिया में रहना चाहिए, है ना। Father and son, we both must live on the same globe and the same land. He speaks, I cannot understand myself. Why anger uh, grow f- uh, from grief? We each put out an empty hand, longing for something to forget. तो उनका, उनको लगता है कि अ, अपने आप को समझ नहीं सका सकी पोएट जो है, और मुझमें दुख के साथ गुस्सा क्यों आता है उन्हें ये भी समझ में नहीं आता। हम दोनों ये खाली हाथ आगे बढ़ते हैं, पोएट और बेटा, तो क्या होता है, इस उम्मीद में कि दोनों एक दूसरे को क्षमा कर देंगे। पूरी कविता जो है वो एक एक ही विचारधारा पर चल रही है, वो है जनरेशन गैप, है ना। और जनरेशन गैप है पोएट और बेटे के बीच में, इसलिए कम्युनिकेशन नहीं है दोनों के बीच। और पोएट ये बात समझने की कोशिश करती हैं कि ये जनरेशन गैप की वजह क्या है। पोएम को पढ़ने के बाद आप आसानी से इस बात को समझ जाएंगे कि उसका कारण क्या है, है ना। इस पोएम को जब आप पूरा पढ़ेंगे तो आपको ये बात अच्छी तरह समझ में आ जाएगी क्या-क्या कारण हो सकता है जो ये जनरेशन गैप उन दोनों के बीच है उसका। एक तो है कि जनरेशन गैप है तो दोनों के सोच में फ़र्क है, और यही कारण है कि जब उनमें कम्युनिकेशन नहीं हो पाता तो वो एक दूसरे को समझ नहीं पाते। उसके बाद क्या है, मिसअंडरस्टैंडिंग है। बेटे की सोच अलग है, पिता की पिता की सोच अलग है, तो वैसे में क्या है, दोनों एक दूसरे को समझ ही नहीं पाते मिसअंडरस्टैंडिंग के कारण।
फिर भी कवि को लगता है कि यदि हम अपने मन में क्षमा का भाव रखें और उसका हाथ आग, और अपना हाथ आगे बढ़ाएँ, माफ़ कर देने की कि मा, माफ़ी मांग कर एक दूसरे के साथ रहेंगे, है ना, हाथ बढ़ाएँ, तो इस गैप को दूर किया जा सकता है। और आपको पता ही है जैसे इसकी पोइट जो है एलिजाबेथ जेनिंग है। अब हम देखेंगे कि इसमें पोइटिक डिवाइसेस क्या-क्या इस्तेमाल हुई हैं। तो पोइटिक डिवाइस में क्या है, सबसे पहले देखेंगे एलिटरेशन। एलिटरेशन आपको पता ही है कि एलिटरेशन में दो बिल्कुल अगल-बगल वाले वर्ड्स जो है वो सेम लेटर से स्टार्ट होते हैं। यहाँ पर आपको एलिटरेशन जो मिलेगा वो है साइलेंस सराउंड्स। साइलेंस सराउंड्स दोनों में, इसमें भी एस और इसमें भी एस। कम से कम दो या दो से ज़्यादा ज़्यादा वर्ड्स होने चाहिए तभी आप एलिटरेशन कर पाओ। बीच में अगर दूसरा कोई वर्ड है तो वो नहीं होता। इस तरह से जब बिल्कुल अगल बगल वाले वर्ड जो होते हैं तब हम इसको एलिटरेशन कहते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर एक एग्जाम्पल अगर एग्ज़ाम में पूछे या क्वेश्चन आ जाए एग्ज़ाम में तो आप ये एग्जाम्पल बता सकते हो एलिटरेशन का। उसके बाद हम देखेंगे इसकी राइम स्कीम। तो राइम स्कीम जो है आपको पता ही है कि राइम स्कीम में लास्ट वर्ड देखा जाता है और ये देखा जाता है कि क्या दोनों राइम कर रहे हैं। तो चलिए हम इस फर्स्ट स्टैंजा का राइम स्कीम देखते हैं। सेम ही राइम स्कीम हर हर स्टैंजा में फॉलो किया है पोइट ने। पहले वाले में देखिए क्या है, child now no build how killed. तो आप देखिए चाइल्ड नाउ और नो ये तो लगभग एक दूसरे के साथ राइम कर रहे हैं और हाउ भी एक राइम कर रहा है इनके साथ, लेकिन चाइल्ड, बिल्ड और किल्ड ये तीनों एक दूसरे के साथ राइम कर रहे हैं। तो इसका नेमिंग कर दीजिए आप। नेमिंग आपको पता ही है राइम स्कीम में ए बी ए बी से रे, रेमिंग हो, राइमिंग हो, ये होता है, नेमिंग होती है। तो इसका नाम अगर आप ए रखेंगे चाइल्ड में तो ये तो दोनों एक दूसरे के साथ राइम कर रहा है तो इसको बी बी रखिए। फिर चाइल्ड के बाद ये बिल्ड आ रहा है तो फिर ये ए हो जाएगा, फिर हाउ ये नाउ और हाउ तो ये हो जाएगा बी, और फिर ये हो जाएगा किल्ड चाइल्ड ए। तो क्या बना, A B B A B A. अब आपसे पूछेगा राइम स्कीम क्या बना इसका, तो बनेगा A B B A B A, A B B A B A, इसकी राइम स्कीम बनेगी। ऐसे ही आप हर पोएम में राइम स्कीम बना सकते हो। अगर पोएट्री राइम राइमिंग के अनुसार पोएम की लाइंस लिखी है तो। हर पोएम हर पोएम में राइम स्कीम नहीं होता, कोई वो फ्री वर्स में भी पोएम होते हैं। तो आप देखिएगा हर पैराग्राफ में ऐसे ही बनेगा, हर हर स्टैंजा में ऐसे ही बनेगा। अब आप आप लोग तो छोटी क्लास में हो, ट्वेल्थ में हो, तो पूरी पोएम की राइम स्कीम तो आपको लिखने के लिए नहीं आएगी, लेकिन जो पैराग्राफ आता है, एक एक स्टैंजा जो आता है एग्ज़ाम में, वो वो उसके अकॉर्डिंग आप हमेशा राइम स्कीम लिखोगे। ये नहीं कि पहले में हमने ए दे दिया तो इसमें बी सी डी कुछ भी मर्जी आए वो देंगे, नहीं। जो लाइन आपको एग्ज़ाम में आएगा उसी उसी के अनुसार आप ए बी ए बी का राइम स्कीम बनाओगे। सपोज़ मैंने फर्स्ट स्टैंजा का आपको बना दिया, सेकंड में आप देखिए, सेकंड में क्या है, where mine sign air design share. तो अगर ये ये आ गया आ गया स्टैंजा आपके एग्जाम में, इसको ए बी ए बी बनाइए। देखिए A B mine sign, B B, फिर एयर वेयर एयर, तो ये हो गया ए, फिर डिज़ाइन ये हो गया बी और शेयर हो गया ए। तो क्या बना, फिर से वैसे ही बन गया, सेम फर्स्ट फर्स्ट स्टैंजा की तरह इसमें भी बन गया rhyme scheme, A B B A B A. फिर ऐसे आप देखिए नेक्स्ट स्टैंजा में have to new move to love, तो हैव मूव लव एक साथ आ रहा है तो ए ए ए, और इधर हो गया टू नो न्यू टू, तो हो गया ए बी बी बी, तो फिर हो जाएगा ए बी। खाली आपको प्रोनाउंसिएशन में जो जैसे आप बोलते हो ना उसके हिसाब से आपको देखना है, ना कि स्पेलिंग देखनी है और यार ये तो ऐसे पढ़ते हैं ऐसे नहीं, उसको उसकी प्रोनाउंसिएशन आपको देखनी, उसके अकॉर्डिंग आपको राइम स्कीम देखना है, ठीक है। इसमें भी सेम है क्योंकि पोएट जो है लगभग एक ही तरह का राइम स्कीम फॉलो करता है हर हर स्टैंजा में, इसलिए सब में आपको सेम राइम स्कीम दिखेगा। यहाँ भी देखिए आप leave land stand grief hand to forgive, तो यहाँ भी लीव ग्रीव ग्रीफ और फॉरगिव ये तीनों जो है वो ए बनेंगे, और लैंड स्टैंड और हैंड ये तीनों बी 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 बनेगा, तो फिर वैसे ही बनेगा A B A B A, ठीक है। तो पूरे पोएम की राइम स्कीम तो है। अब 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 एक और चीज़ जो आपको जानना चाहिए वो है इसमें जो इस्तेमाल हुआ है पोइटिक डिवाइसेस, उसमें सिमिली इस्तेमाल हुआ है। अब सिमिली कैसे पहचानेंगे? सिमिली हम जब जब भी पोइट कहीं पर भी दो शब्दों का कंपेयर, दो स्थितियों का कंपैरिजन कर रहा हो और उसमें लाइक या एज यूज़ कर रहा हो तो आप इसको सिमिली कहेंगे। मेटाफर में स्ट्रेट फॉरवर्ड कंपैरिजन होता है, लेकिन मेटाफर में भी कंपैरिजन होता है, लेकिन स्ट्रेट सीधे सीधे होता है कंपैरिजन। लेकिन सिमिली के सबसे अच्छी पहचान यह है कि बीच में कोई वर्ड एज या लाइक जैसे वर्ड इस्तेमाल होंगे। जैसे आप देखिए, we speak like stranger strangers.
दिया है। We speak like stranger, ये रहा। We speak like strangers तो यहाँ क्या है कि बीच में ये लाइक वर्ड इस्तेमाल हुआ है। ठीक है? तो इस तरह से क्या है इसका ये जो है सिमिली का एग्ज़ाम्पल है। तो आप ऐसो जब आपसे पूछे कि सिमिली का एग्ज़ाम्पल बताओ तो आप ये लाइन बताएँगे। ठीक है? तो इस तरह से यह पोएम आज हमने फिनिश कर लिया। आ, आपको कैसा लगा पोएम? इसे लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए और शेयर भी कीजिए ताकि दूसरे बच्चे भी इसको समझ पाएँ और पढ़ पाएँ। Thank you very much.